Hello guys welcome back to the another game play video. और आज हम खेलने जा रहे हैं एक और नया सर्वाइवल गेम। तो लिटरली गाइस इस सर्वाइवल गेम को खेलने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है, क्योंकि गाइस इस सर्वाइवल गेम पे हमें डायनासोरस के बीच में सर्वाइव करना पड़ेगा। लिटरली गाइस जैसे हमारे पूर्वजों ने डायनासोरस के ज़माने के टाइम पे सर्वाइव करा था, तो लिटरली गाइस इस टाइम पे भी हमें वैसे ही सर्वाइव करना है। तो गाइस आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। तो सबसे पहले गाइस हम अपना सर्वाइवल मूड कर चूज़ कर रहे थे। गाइस मैं कैजुअल चूज़ करूँगा, क्योंकि अगर मैं मरता भी हूँ तो मेरा कोई भी रिसोर्सेज वगैरह, रिसोर्सेज तो गिर जाएंगे पर गाइस गन्स वगैरह नहीं गिरेंगी। तो चलिए गाइस अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। सबसे पहले तो अपनी स्पॉन लोकेशन चूज़ कर लेते हैं। तो गाइस ये south zone two easy zone है, इस वाले जोन में तो हम जाने वाले हैं नहीं। तो ये वेस्ट जोन थ्री में चलते हैं गाइस मीडियम है तो एटलीस्ट यार हम मीडियम में तो सर्वाइव कर ही लेंगे। तो फाइनली गाइस अब हम आ चुके हैं अपने आइसलैंड मैप में। लिटरली गाइस यहाँ पे डायनासोर्स के बीच में सर्वाइव करने में लिटरली काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो भी हमारी इस वीडियो में नया है एंड गाइस जिसने भी अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ भाई लोगों चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। तो फाइनली गाइस यहाँ पे मैं एंटर हो चुका हूँ मैप में। तो सबसे पहले आप लोगों को गाइस मैं सेटिंग दिखा दूँ अपनी। तो फाइनली गाइस यहाँ पे मैं एपिक सेटिंग में खेल रहा हूँ एंड रेजोल्यूशन हंड्रेड परसेंट है। तो गाइस मोस्टली चांसेस हो सकता है यहाँ पे मेरा फ़ोन थोड़ा सा लैग मारे, तो चलता है गाइस। जैसे गाइस मैं यहाँ पे स्पॉन हुआ तो मेरे को एक मुर्गा टाइप में कौन सा जानवर है ये, I think guys मैंने इसके बारे में पढ़ा, ये डोडो नाम है इसका। तो फाइनली गाइस हाँ ये डोडो किस्म का जानवर है, एक प्रकार से मुर्गे की प्रजाति है। तो चलो गाइस इसको तो अभी छोड़ो, I think ये तो हर्बीवोरस होगा तभी हम पे इसने ईजिली अटैक नहीं करा। तो गाइस सबसे पहले तो यहाँ पे ओहो ये क्या है गाइस, कार्बोनमीज, इतना बड़ा कछुआ भी होता था क्या पुराने ज़माने में? अरे गाइज इसको मारें या नहीं, ऐसे करते गाइज अभी नहीं मारेंगे क्योंकि अभी हम जस्ट स्पॉन हुए हैं। अगर हमने इनको मारने का ट्राई करा तो डेफिनेटली गाइज ये अपने डिफेंस में हमको मारने की कोशिश करेंगे। तो अभी मेरे को गाइज अपने के लिए क्या कलेक्ट करनी है, वुड कलेक्ट करनी है। तो I think घसूट मार के इसको पेड़ से हम वुड कलेक्ट कर लेंगे। I think पेड़ में अगर मुक्के मारे तो गाइज हमें दो दो चीज़ मिल रही है यहाँ पे, थैच भी हमें पेड़ से ही मिल रही है एंड वुड भी हमें पेड़ से ही मिल रही है। तो अराउंड मेरे को एक वुड तो मिल चुकी है। तो गाइज अब मेरे को थोड़ा सा थैच कलेक्ट करना पड़ेगा, बस मुक्के मारते रहो एंड थैच थैच आराम से कलेक्ट होगा। तो गाइज़ अभी आपको काफ़ी अलग अलग प्रकार के जानवर दिखाऊंगा। डायनासोरस तो लिटरली गाइज़ काफ़ी मज़ा आएगा डायनासोरस से भिड़ने में। तो गाइज़ ये तो कार्बोनमीज़ है, ये तो काफ़ी खतरनाक कछुआ है। तो कोशिश करेंगे गाइज़ इनको हम आगे ईजिली टीम कर सकें। तो चलिए गाइज़ ऐसे करते हैं, अब चलते हैं हम दूसरी जगह। ऑलमोस्ट गाइज़ मेरा एक्स तो बन चुका है, तो वो मैंने इक्विप भी कर लिया है गाइज़। एक्स नहीं है वो पिकैक्स है। तो सबसे पहले तो गाइज़ आपको मैं अपनी कैरेक्टर की शक्ल दिखा लेता हूँ कि कैरेक्टर की शक्ल क्या है। तो गाइज़ ऐसा लग रहा है कि जैसे पता नहीं कितने जन्मों से नहाया नहीं हो गया बेचारा। तो चलिए गाइज़, ओहो गाइज़ एक और डायनासोरस दिखा, ये इसका नाम क्या है, लोएस्ट्रोसोरस। ओहो लोएस्ट्रोसोरस है गाइज़, इसको मारने का ट्राई करें।
तो टेम के लिए हमें इसे बेरीज चाहिए मेरे को गाइस, अभी पता नहीं कि मैं बेरीज कैसे कलेक्ट करूँगा। चलो ऐसे करते हैं, इसको मारने की कोशिश करते हैं, मुक्के मारते हैं गाइस दबा के, एक मुक्का तो I think अब गया कहाँ? अबे ओए गाइस ये क्या हो गया, ये भूत तो नहीं है कहीं? तो छोड़ो गाइस इसको छोड़ते हैं, ऐसे करते हैं अब थोड़ा सा अपने के लिए बेरीज कलेक्ट कर लेते हैं। बेरीज के लिए कलेक्ट क्या करना है, अच्छा सराउंडिंग बुशेस, तो यहाँ पे गाइस हमें सराउंडिंग जो बुशेस है हमारी वहीं से हमें बेरीज मिलेगी। एंड यहाँ पे I think ये गाइस ओमनीवोरस है, तो देख सकते हो गाइस कैसे आ रहा है मेरे पीछे। I think ये क्या है, इसका नाम क्या है, डिलफोसोरस। हाँ गाइस इसका नाम है डिलफोसोरस। तो फाइनली गाइस इसको आराम से मार दिया। इसको देखो गाइस ये बेचारा कैसा दिख रहा है। चलो कोई नहीं गाइस, इसको मार के हमारा एटलीस्ट एक काम तो हुआ। इससे हमें क्या मिल सकता है, इससे गाइस हमें आराम से मिल सकता है मीट, जिसको खा के हम एटलीस्ट यहाँ पे सरवाइव कर सके। तो फटाफट से गाइस मैं ऐसे करता हूँ, अपने के लिए बेरीज कलेक्ट कर लेता हूँ। तो बेरीज तो गाइस यहाँ पे बेरीज हम बाद में कलेक्ट करेंगे, सबसे पहले हम पानी पी लेते हैं क्योंकि मेरा ना जो गला है ना वो काफ़ी ज़्यादा सूख रहा है गेम पे। तो सबसे पहले ऐसे करते हैं पानी पीते हैं एंड उसके बाद हम आगे ट्राई करेंगे। तो फटाफट से अब मेरे को बेरीज कलेक्ट करनी है। तो यहाँ पे बेरीज मेरे को गाइज I think bushes से मिलेगी। तो यहाँ पे गाइज एफपीपी में खेलने में कुछ ज़्यादा अलग टेक्सचर आता है गाइज। तो मैं आपको दिखा दूँ, आप लोग बताना मेरे को एफपीपी ज़्यादा प्रेफर करोगे या फिर टीपीपी। तो ये तो गाइज अभी एफपीपी है, जब जहाँ पे आपको कैरेक्टर दिखेगा वो टोटली टीपीपी है। तो I think guys berries sufficient हो गई होंगी। तो ऐसे करते हैं गाइज जितनी भी हमारी बेरीज है बैकपैक में वो सबसे पहले तो हम अपनी हॉट बार में लाते हैं एंड वहाँ से गाइज खाना करेंगे स्टार्टअप। तो ऑलमोस्ट गाइज अभी मैंने woods fibre and thatch collect नहीं करा है। जैसी गाइज मैं अपने मेन लोकेशन में पहुँच जाऊँगा जहाँ पे मेरे को बेस बनाना है, तो गाइज वहाँ पे हम अपना जितना भी सामान हमें हो चाहिए होगा वो सब हम वहीं पे कलेक्ट करेंगे। अभी तो गाइज मैं घूमते फिरते उस लोकेशन में जा रहा हूँ जहाँ पे मेरे को बेस बनाना है। तो फाइनली गाइज यहाँ पे मेरे को 30 लेवल का लोस्टरसोरस मिल चुका है। तो इस बार गाइज अपन छोड़ने वाला नहीं है इसको, तो गुस्सा मारेंगे दबा के। एक गुस्सा मारा, इसकी हेल्थ गाइज अराउंड 99। अबे ये तो ऊपर चढ़ गया, ये पत्थरों में भी चढ़ता है, ले साले पत्थरों में चढ़ेगा। देखो गाइज एक मुक्का मारूंगा कितने दूर जाएगा उड़ के गाइज। तो चलो फटाफट से ऐसे करते हैं गाइज, इसको मारते हैं। अब तो ये I think कहीं जा नहीं सकता यहाँ पे से, क्योंकि ये पूरा एरिया क्लोज है गाइस। वहाँ पे तो उस टाइम ये पता नहीं गाइस, पता नहीं चला मेरे को कहाँ से गायब हो गया। तो चलो इसको मार के तो गाइस एटलीस्ट एक फ़ायदा तो हुआ अपन का कि हमारा लेवल अप ईजिली हो जाएगा। तो सबसे पहले गाइस ऐसे करते हैं हम अपना लेवल अप कर लेते हैं। तो लेवल अप क्या करेंगे गाइस, सब चलो ऐसे करते हैं अपनी हेल्थ को लेवल अप कर लेते हैं। अराउंड टेन टू ट्वेंटी परसेंट मेरी हेल्थ बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे से गाइस मेरे को सबसे पहले तो बाहर निकलना है, मैं पत्थरों के एंड गाइस यहाँ पे मैं पहुँच चुका अपने बेस की लोकेशन पे जहाँ पे मैं बेस बनाने वाला हूँ। तो गाइस यार डायनासोरस के बारे में मैंने टेंथ के टेंथ में पढ़ाई करी है जहाँ पे हम फॉसिल फ्यूज के बारे में पढ़ते हैं। तो ये गाइस I think पैरासोरस है, ये एक हर्बीवोरस है। एंड इसको इसको तो गाइस टेम हंड्रेड वन परसेंट करना है क्योंकि ये berries wood and thatch farm काफ़ी अच्छा करता है। एंड एक और गाइस सबसे पहले तो मैं अपने के लिए कैंप फायर अनलॉक कर लेता हूँ क्योंकि मेरे को अभी कैंप फायर बनाना पड़ेगा यहाँ पे, क्योंकि गाइस जितना भी मैं फूड वगैरह कुक करूँगा मैं इसी से करूँगा। तो सबसे पहले गाइस मैं ऐसे करता हूँ, कैंप फायर प्लेस करने के लिए एक अच्छी सी लोकेशन ढूंढ लेते हैं। एंड मेरे को गाइस यहाँ पे थोड़े से स्टोन चाहिए होंगे कैंप फायर क्राफ्ट करने के लिए। तो सबसे पहले गाइस मैं अपने के लिए ऐसे करता हूँ, स्टोन इकट्ठा कर लेता हूँ। तो गाइस ऑलरेडी मैंने स्टोन तो इस वाले बड़े स्टोन से कर लिया था रॉक से, तो अराउंड मेरा स्टोन्स वगैरह तो हो चुका है। तो गाइस यहाँ पे मेरी I think camp fire भी क्राफ्ट हो गई है। तो गाइस यहाँ पे एक और क्रिएचर, तो इसका नाम क्या है गाइस, अराउंड ट्राइसेराटॉप्स है। गाइस मैं अभी पंगा लेने वाला नहीं हूँ। तो जो गाइस इसके सींगे दिख रहे हैं ना, तो मैं सींगे देख के समझ गया गाइस अगर मैंने एक को, इसको एक भी घसूट क्या मार दिया ना तो ये अपन को छोड़ने वाला नहीं है, तो इससे पंगा नहीं लेते। एंड ये क्या है गाइस, ये पेट्रानाडोन, तो इसको टेम करके क्या होगा? I think guys इसको टेम करके हम इधर से उधर जा सकते हैं हंड्रेड वन परसेंट, पर इसके लिए अभी हमें काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल करना पड़ेगा गाइज। इसको टेम करने के लिए तो हमारे पाँच छः एपिसोड निकल जाएंगे अभी तक। तो चलिए गाइज, ओहो यहाँ पे ये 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 देखो गाइज कितने ऊपर चढ़ा हुआ है। तो यहाँ पे गाइज आपको एक बहुत ज़्यादा गजब की चीज़ दिखने वाली है। तो चलिए गाइज सबसे पहले तो आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे गाइज ये डिलाफोसोरस ना कुछ ज़्यादा ही उछल रहे थे, तो गाइज इन्होंने यहाँ पे कार्बोनेमीज से पंगा ले लिया। देखो गाइस कार्बोनेमीज इनको कैसे मारता है। तो सबसे पहले मैं गाइस यहाँ पे ऐसे करता हूँ, अपने के लिए कैंप फायर प्लेस कर लेते हैं। एंड गाइस चले चलते हैं देखने के लिए कि इनकी फाइट में कौन जीतता है। तो देखो ओहो दो बंदों से लड़ रहा है ये बेचारा, कितने लेवल को होगा गाइस, ये तो थोड़े से लेवल को होगा, इसका बचना तो इम्पॉसिबल है। फिर भी देखते हैं गाइस डिलाफोसोरस का जो डैमेज है ना लिटरली गाइस वो काफ़ी ज़्यादा डैमेज है। एंड वो एक कार्बोनेमीज को तो ईजिली मार देगा गाइस, अगर दो कार्बोनेमीज इसमें अटैक नहीं करे तो। गाइस पहले तो दोनों ही करा था, अराउंड इसकी हेल्थ काफ़ी ज़्यादा कम कर दी है। तो आप देख सकते हो गाइस ये ओनली चालीस लेवल का डिलाफोसोरस, तो गाइस बचना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉसिबल है। एंड यहाँ पे गाइस इसने मेरे में पॉइजन फेंका, तो सूरज OneClue gaming भाग जाए यहाँ पे से, भाग सकता है तो बचना है तेरे को। तो गाइज यहाँ पे बच के तो मैं वापस आ गया। I think guys ये डिलाफोसोरस जो है वो कार्बोनेमीज ने मार दिया है, तो एटलीस्ट गाइज अब भी नहीं मारेंगे हम। तो ऐसे करते हैं इसको जाने दो, तभी गाइज हम अब यहाँ पे जो भी है ना मीट की हार्वेस्टिंग कर सकते हैं। उससे पहले हमारा हार्वेस्टिंग करेंगे ना गाइज, अगर कार्बोनमीज में पड़ गया तो कार्बोनमीज आपका कैंप फायर तक छोड़ने वाला नहीं है, क्योंकि जब मैं पहले खेलता था ना तो एक बार ही गाइज मैंने गलती से करा गया, मैंने कार्बोनमीज में हिट क्या कर दिया, उस कार्बोनमीज ने मेरा पूरा ही बेस उजाड़ दिया गाइज। तो यहाँ पे दूसरा भी होगा, I think मैंने वो हार्वेस्ट करके आ चुका हूँ। तो यहाँ पे गाइज मेरे पास 18 रॉ मीट हो चुका है, तो एटलीस्ट गाइज अपना पेट पूजा के लिए हो गया है काफ़ी ज़्यादा सफिशिएंट मीट, एक दो दिन तो ईजिली निकल जाएगा गाइज। तो चलिए गाइज यहाँ पे अब मेरे को बनाना क्या है, सबसे पहले तो गाइज मेरे को अपने के लिए स्लीपिंग बैग बनाना है, क्योंकि गाइज अब उसका परस्यूट का मिशन है, अगर स्लीपिंग बैग नहीं बनाऊंगा तो मेरा लेवल अप होने वाला नहीं है, क्योंकि गाइज ये सोशल अनऑफिशियल सर्वर तो है नहीं जहाँ पे आपको डायरेक्ट हंड्रेड लेवल मिल जाएगा गाइज, ये ऑफलाइन है तो मेरे को सीक्वेंस से सारे मिशंस कंप्लीट कर करके अपना लेवल अप करना पड़ेगा। तो चलिए गाइज मैंने यहाँ पे ऑलरेडी स्लीपिंग बैग प्लेस कर लिया है, पर गाइज यहाँ पे अभी हमें थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा जब तक यहाँ पे रात होता है तब तक गाइज हम ऐसे करते हैं अपनी इन्वेंट्री में चलते हैं एंड इनग्रीम्स में चल के देखते हैं जोन जोन से हमें इंपॉर्टेंट सामान चाहिए। तो सबसे पहले गाइज मैं अपने के लिए एक्स खोल लेता हूँ एंड उसको क्राफ्ट कर लेते हैं गाइज। उसको क्राफ्ट करने के लिए मेरे को I think thatch and wood चाहिए। तो गाइज हमारा एक्स तो ईजिली बन जाएगा। तो फाइनली गाइज यहाँ पे अपन का एक्स तो बन चुका है। तो सबसे पहले गाइज मैं ये वाला पेड़ काट लेता हूँ एंड उसके बाद I think रात हो चुकी है। तो चलिए गाइज ऐसे करते हैं, अब चलते हैं सीधा हम स्लीपिंग बैग के पास। एंड सबसे पहले तो गाइज हम रात काटेंगे, क्योंकि यहाँ पे रात थोड़ी सी डेंजरस होती है, क्योंकि गाइज जो भी खतरनाक क्रीचर्स है वो यहाँ पे डायनासोरस है वो रात को ज़्यादा एक्टिव होते हैं एज़ कंपेयर टू दिन में। तो रात को तो गाइज हम प्रेफर करते हैं यहाँ पे सोना सबसे पहले। तो चलिए गाइज एक बार तो मैं सो चुका हूँ, अब दोबारा सो जाते हैं एंड थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा गाइज जैसे इस मॉर्निंग होता है। तो I think guys अभी तक तो रात हुई नहीं है, चार घंटे की नींद कर रही है, मतलब अराउंड दो तीन बज रहा होगा गाइज लिटरली अभी। तो सबसे पहले ऐसे करता हूँ मैं अपना थोड़ा सा फूड एंड पानी पीता हूँ, दोबारा से गाइज सोने का ट्राई करूँगा, क्योंकि इतनी रात को मैं लिटरली गाइज कुछ कर नहीं सकता यहाँ पे। तो सबसे पहले गाइज मैंने ऑलरेडी अपना जो फूड लेवल है वो हंड्रेड परसेंट कर लिया एंड थोड़ा सा मेरा पानी का लेवल कम था, तो गाइज मैंने यहाँ पे पानी भी पी लिया एंड दोबारा से गाइज अब चलते हैं सोने के लिए। एंड देख सकते हो गाइज मेरे बेस के सामने एक बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल का ट्राइसेराटॉप्स है एंड उसको तो गाइज हम अपन छेड़ने वाले नहीं है। तो फाइनली गाइज यहाँ पे मॉर्निंग तो हो चुका है एंड अब गाइज मेरे को सबसे पहले तो अपने के लिए क्या बनाना है, सबसे पहले के लिए गाइज सबसे पहले हम अपने के लिए छोटा सा बेस बनाएंगे, शेल्टर बनाएंगे टू बाई टू का।
नहीं फोर बाई फोर का बनाएंगे गाइस, क्योंकि इनग्रिम्स का जो मिशन है उसमें हमें फोर बाई फोर का बनाना है। तो सबसे पहले गाइस हम अपने इनग्रिम्स के जितने भी घर बनाने के फाउंडेशंस है, वॉल्स है, डोर फ्रेम्स है एंड डोर है एंड सीलिंग है गाइस, उसे अनलॉक कर लेंगे। जब तक गाइस हमें उसे अनलॉक नहीं करने कर पाएंगे तो हम उसको लिटरली गाइस क्राफ्ट भी नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पे गाइस मैं स्पीयर भी क्राफ्ट कर लेता हूँ क्योंकि ये ज़्यादा शार्प है एज़ कंपेयर टू हमारा एक्स और पिकैक्स है, क्योंकि गाइस आप स्पीयर से ईजिली किसी को भी किल कर सकते हो, किसी भी जानवर को। तो गाइस यहाँ पे मैंने अपने के लिए कपड़े भी अनलॉक कर लिए क्योंकि मेरे को बाद में भी अनलॉक करने, इससे बड़े पहले गाइस अब भी मेरे पास अगर पॉइंट्स लेवल अप पॉइंट्स है तो मैं इनको भी अनलॉक कर लूँगा, क्योंकि बाद में भी तो अनलॉक करने, एक बार सब चीज़ अनलॉक कर लेंगे एंड उसके बाद गाइज हमें ओनली क्राफ्ट करना होगा। तो सबसे पहले गाइज हम ऐसे करते हैं, अपना जो बेस बनाने का मिशन है वो अनलॉक कर लेते हैं। तो गाइज मेरे पास अभी फाइबर नहीं है तो मैं फटाफट से ऐसे करता हूँ गाइज फाइबर कलेक्ट करता हूँ। एंड यहाँ पे गाइज ऑलरेडी मैंने काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में फाइबर कलेक्ट कर लिया था। एंड यहाँ पे गाइज कॉम्पीज आए एंड मेरे पास वुडन क्लब था गाइज। एंड आप लोगों को पता होगा कि वुडन क्लब से ये ओनली अनकॉन्शियस होते हैं, तो अगर आप इनको <laughs> वुडन क्लब से मारोगे जैसे गाइज ये अनकॉन्शियस होने वाले होंगे तो ये उल्टा भागेंगे गाइज, आपको इनको पकड़ के मारना पड़ेगा। तो सबसे बड़ी गलती गाइज मैंने यहाँ पे यही करी कि मैं वुडन क्लब से मार रहा था कि मेरे को गाइज इनको या फिर स्पीयर से मारना चाहिए था या फिर एक्स से या फिर पिकैक्स से, क्योंकि गाइज एक्स से सीधा इनको डैमेज पड़ता है एंड ये सीधा किल होंगे, पर वुडन क्लब से ये अनकॉन्शियस होते हैं। तो आप लोगों को पता होगा कभी भी आपने आर्क खेला है, अगर आप स्पेयर वो ट्रैंक्स एरो से भी मारोगे ना गाइज, जैसे ये अनकॉन्शियस होने वाले होंगे कोई भी क्रिएचर्स तो ये उल्टा भागते हैं आप लोगों से। तो यहाँ पे भी गाइज वही गलती हुआ। तो बाद में गाइज मैंने वो अपनी गलती सुधारी एंड यहाँ पे मैं इनको मारने लगा अपने पिकैक्स से। तो यहाँ पे देख सकते हैं गाइज यहाँ पे इन्होंने मेरी हेल्थ अराउंड सिक्सटी परसेंट कर दी है। तो मैंने बोला भाग बेटा यहाँ पे से, इनसे पंगा लेके कोई फ़ायदा नहीं है अभी। तो ऐसे करते हैं गाइज थोड़ा सा अपना आपको हील अप होने देते हैं। एंड देखो गाइज तो ये साले बहुत ही ज़्यादा हरामी इंसान है गाइज। तो फटाफट से इनको मारते हैं एंड यहाँ पे देखना गाइज इनको मारने के चक्कर में मेरी हेल्थ कितनी ज़्यादा कम हो जाएगी। तो आप इस गेम की डिफ़िकल्टीज गाइज यहाँ पर से पता लगा सकते हो कि ये कॉम्पीज नाम से जो क्रिएचर्स है एंड छोटा डायनासोरस है वो कितना डेंजरस है एंड जो बड़े डायनासोरस होंगे वो कितने डेंजरस होंगे गाइज, तो आप खुद बता सकते हो। फटाफट से गाइज इसको मारते तो ऑलमोस्ट गाइज सबको मैंने किल कर लिया एंड यहाँ पे गाइज इनसे मेरे को मीट भी हार्वेस्ट करना है। तो फाइनली गाइज यहाँ पे मीट वगैरह तो ऑलमोस्ट सब चीज़ हार्वेस्ट हो चुका है। तो सबसे पहले गाइज हम ऐसे करते हैं, सबसे पहले हम अपने के लिए बनाते हैं बेस की फाउंडेशन। तो अराउंड हमें कितनी फाउंडेशन बनानी पड़ेगी गाइज मेरे को पता नहीं था यहाँ पे कितनी फाउंडेशन बनानी है। तो गाइज मैं एक एक करके ट्राई कर रहा हूँ। एक फाउंडेशन बनाया मैंने तो I think इतने से नहीं होगा, फिर दूसरा बनाया, फिर तीसरा बनाया, फिर चौथा बनाया। तो फाइनली गाइज जैसे मैंने चार फाउंडेशन क्राफ्ट कर ली थी तो ये बिल्ड हाउस फाउंडेशन के उसमें टिक आ गया था, मतलब तुमने एक्चुअली में सही करा है। तो मैं सब तब समझ गया था गाइज हमें फोर बाय फोर का बेस बनाना पड़ेगा।
नहीं टू बाई टू का, टू बाई टू का गाइज, टू बाई टू का, सॉरी गलती हो गई। तो अब मेरे को गाइज एक क्राफ्ट करी, देखो मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ तो नहीं हुआ, फिर दूसरी क्राफ्ट करी फिर भी नहीं हुआ गाइज, तब तो मैंने चारों क्राफ्ट में लगा दिए हैं। तो जैसे गाइज चारों क्राफ्ट हो जाएंगी तो फाइनली गाइज वो चारों क्राफ्ट हो चुकी हैं। अब हमें क्या करना है गाइज, सबसे पहले तो अभी हमें अपनी फाउंडेशन प्लेस करनी है। तो हमारी कैंप फायर इस डायरेक्शन में है, तो गाइज मैं अपनी जो है बेस की फाउंडेशन वो इस डायरेक्शन में लगाऊंगा, क्योंकि मेरे को अपना बेस इस तरफ से रिवर क्रॉस करने के बाद हमें जाना है दूसरे तरफ। तो गाइज इस डायरेक्शन में बनाने वाला हूँ मैं अपना बेस। तो गाइज़ अभी तो ये बहुत ही ज़्यादा कच्चा है एंड इसको तो गाइज़ ईजिली ख़त्म हो जाएगा ये बेस। अगर मैंने ट्राइसेराटॉप्स से पंगा लिया ना तो ट्राइसेराटॉप्स हमारा बेस वाला छोड़ने वाला नहीं है। तो गाइज़ उससे थोड़ा सा बच के रहेंगे हम। एंड अब मेरे को गाइज़ बनानी है अपने के लिए सबसे पहले तो डोर एंड डोर फ्रेम। तो गाइज़ ऑलरेडी मैंने क्राफ्ट में लगा लिए हैं, आई थिंक वो क्राफ्ट भी हो गए होंगे। तो चलिए गाइज़ फटाफट से ऐसे करते हैं, इनको प्लेस करते हैं। एंड जैसे प्लेस हो जाएंगे गाइज इसके बाद हमें इसके लिए क्राफ्ट पर करनी पड़ेंगी वॉल्स। तो वॉल्स हमें कितनी चाहिए, दो, दो चार, दो छः, सेवन। तो गाइज मेरे को अराउंड सेवन वॉल्स चाहिए थैच की वॉल। तो यहाँ पे तो गाइज अभी थ्री क्राफ्ट भी ऑलरेडी मेरे पास सामान की कमी पड़ गई है गाइज, तो मेरे को थोड़ा सा और कलेक्ट करना पड़ेगा एंड उसी के बाद हम क्राफ्ट कर सकते हैं। तो नहीं नहीं गाइज अराउंड अभी पाँच बन गई थी, तो दो और क्राफ्ट कर लिए। तो गाइज फाइनली यहाँ पे अपन का नीचे का काम तो हो चुका है गाइज। अब मेरे को यहाँ पे लगानी है सीलिंग। तो ऑलरेडी गाइज मैंने सीलिंग तो क्राफ्ट में लगा के रखी हुई है। तो यहाँ पे गाइज मेरी चार सीलिंग तो क्राफ्ट हो गई है, पर यहाँ पे गाइज एक सीलिंग के साथ थोड़ा सा स्कैम हो गया है। तो आप लोगों ने भी देखा होगा गाइज वहाँ पे वो उससे बाहर निकल चुकी है, जो कि काफ़ी गलत है। तो सबसे पहले तो गाइज इसको हम डिमोलिश करेंगे। डिमोलिश करने के लिए गाइज आपके बैक के बगल में जो ऑप्शन है ना, उसको दो आ, कुछ देर तक आपको प्रेस करना पड़ेगा। तो गाइज ये खुद ही डिमोलिश्ड हो जाएगा, आई थिंक डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो फाइनली गाइज यहाँ पे मैंने एक और लेयर सीलिंग क्राफ्ट कर लिया एंड उसको भी प्लेस कर दी। तो गाइज ऑलमोस्ट हमारा बेस तो बन चुका है। तो गाइज अब मेरे को एक और अपना परस्यूट का मिशन करना है, जो कि है क्लॉथ क्राफ्ट कर रहे हैं। तो गाइज हमें क्लॉथ के लिए तो ऑलमोस्ट कुछ नहीं चाहिए एंड फाइबर ही चाहिए। पर गाइज हमें कुछ अमाउंट में हाइट चाहिए, जैसे हमको अपने ग्लव्स बनाने हैं गाइज, उसके लिए हमें थोड़ा सा हाइट चाहिए होगा। एंड जो हमें जूते बनाने हैं अपने के लिए, शू बनानी है, उसके लिए भी हमें हाइट चाहिए होगा। अगर गाइज आपको फ्लिंट नहीं पता कि फ्लिंट कैसा मिल, मिलता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में हंड्रेड वन परसेंट बता दूंगा कि कैसे बनाने। तो गाइज़ यहाँ पे हमने स्टोरेज बॉक्स भी अनलॉक कर लिया एंड स्लिंग शॉट। तो गाइज़ हम नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे, सबसे पहले तो स्लिंग शॉट को अनलॉक करेंगे एंड उसके बाद गाइज़ हम अपने के लिए सबसे पहले तो हम फियोमिया टेम करेंगे, पैरासोरस टेम करेंगे एंड कार्बोनिमिस टेम करेंगे। तो गाइज़ ये तीन डायनासोरस है जिनको हम टेम करने वाले हैं। फियोमिया का तो काम, काम ईजिली गाइज़ जो हमें फर्टिलाइज़र बनाने के लिए उसका पॉटी का यूज़ होगा एंड पैरासोरस का गाइज ट्रांसपोर्ट वगैरह के लिए थोड़ा सा उसका यूज़ करेंगे, बाकी उसे गाइज हम पैरासोरस को कुछ ज़्यादा टाइम तक रखने वाले हैं नहीं अपने बेस में। एंड जब तक गाइज उसकी हमें ज़रूरत है तब तक रखेंगे, बाद में उसको किल करके अपनी बेस से निकाल देंगे, क्योंकि गाइज यहाँ पे हमें ऑफलाइन में ओनली फोर्टी डायनासोरस टेम करने की यूज़ है, तो हम उससे ज़्यादा रख नहीं सकते गाइज। यहाँ पे ऑलमोस्ट गाइज मैंने सारे चेस्ट तो प्लेस कर लिए हैं, तो जितना भी गाइज थोड़ा बहुत <laughs> इंपॉर्टेंट सामान है, इंपॉर्टेंट तो गाइज अभी अपने में कुछ है ही नहीं, क्योंकि अभी हमने ये स्टार्ट करा है ये वाला सीरीज़, तो अभी हमारे पास लिटरली गाइज कुछ भी होने वाला नहीं है। तो ऑलमोस्ट गाइज मैंने यहाँ पे बैग में तो सारा सामान रख लिया है। अब सबसे पहले तो मैं अपने के लिए क्या करता हूँ गाइज, सबसे पहले मैं अपने के लिए क्लॉथ क्राफ्ट कर लेता हूँ। सबसे पहले तो मैं टी शर्ट क्राफ्ट करूँगा, उसके बाद मैं अपने के लिए कच्छा क्राफ्ट करूँगा, एंड उसके बाद मैं अपने के लिए हैट क्राफ्ट करूँगा, जूते क्राफ्ट करूँगा, एंड ग्लव्स क्राफ्ट करने हैं गाइज, जो कि इंपॉर्टेंट है, क्योंकि घसूटे मारेंगे ना तो गाइज उससे ज़्यादा डैमेज पड़ता है as compare to bare hand. तो चलिए गाइज सबसे पहले तो मैंने T C T shirt already craft करने लगा लिए है, शूज़ भी क्राफ्ट करने लगा लिए हैं, हैट भी क्राफ्ट करने लगा लिए हैं। तो गाइज ऑलमोस्ट सब चीज़ तो क्राफ्ट हो जाएगा अपना ईजीली, ज़्यादा दिक्कत वाली बात है ही नहीं अपने पे। तो ग्लव्स भी, तो गाइज अब पहनाने के लिए आपको करना कुछ नहीं, आपको इन्वेंट्री में जाना है, डबल टैप करना है गाइज, ये ऑटोमेटिकली इक्विप्ड कर लेगा। तो फाइनली गाइज अब एक डेढ़ महीने बाद में भी आर्क पीसी की भी सीरीज़ कम कंटिन्यू होगी हमारे OneClue gamers में। तो गाइज जिसने भी OneClue gamers को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ भाई लोगों OneClue gamers को भी हंड्रेड वन परसेंट सब्सक्राइब कर लेना। तो फाइनली गाइज आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। I hope guys आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। तो गाइज सबसे पहले तो मैं आपको अपने कैरेक्टर का हाल दिखा लूँ, मेरे कैरेक्टर का हाल क्या है। तो यहाँ पे गाइज सबसे पहले तो मैं अपने को लेवल अप कर लेता हूँ एंड यहाँ पे मेरे को रेड कलर के शूज़ भी मिल चुके हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा प्यारे लग रहे हैं। एंड यहाँ पे गाइज सबसे पहले तो मैं अपने वाटर लेवल इंक्रीज़ करूँगा क्योंकि प्यास काफ़ी जल्दी लगती है। तो गाइज मैं आपको अपनी कैरेक्टर की शक्ल दिखा दूँ गाइज, इसकी शक्ल देख के ना लिटरली गाइज मेरे को वही ज़माना याद आ रहा होगा कि डायनासोरस के ज़माने में हमारे पूर्वजों के चेहरे कैसे होते रहोगे। तो देख सकते हो गाइज आप, बहुत ही ज़्यादा डेंजरस लग रहा है। तो I hope guys आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर गाइज वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना एंड मन करे तो गाइज प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइज एक चीज़ और, हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना क्योंकि उसमें काफ़ी जल्दी पीसी गेम्स की वीडियोस आने लग जाएंगी। तो बाय बाय गाइज, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो गुड बाय।